बहुत कुछ देखा, बहुत कुछ किया और बहुत कुछ खाया पिया, फिर भी हाइट बढ़ नहीं रही है। आज का वीडियो आपकी हाइट ग्रोथ की गारंटी लेता है। इससे पहले मैंने जो हाइट का वीडियो बनाया था उसके ऊपर आप लोगों का बहुत अच्छा रिव्यू आया था। उसमें पर्सनली मैंने बहुत सारे लोगों से Instagram के ऊपर आप लोगों ने बात की, 70% लोगों ने उसके ऊपर पॉजिटिव रिव्यू दिया, लेकिन जो 30% लोग बच गए थे उनका रिव्यू था, वो कह रहे थे कि सर हम फिजिकल एक्टिविटी ऑलरेडी पहले से करते हैं, हमारी फिजिकली हम एक्टिव हैं, फिर भी हाइट ग्रो नहीं कर रही है इन अभ्यासों को करने के बाद। तो आज के वीडियो में हम और इंटेंसली प्रैक्टिस करेंगे जो आपकी डेफिनेटली हाइट को ग्रो करवाएगा। इन आसनों का अभ्यास करने से मसल्स और एक्सट्रीमली स्ट्रेच होंगी, बॉडी पे और एक्सट्रीमली स्ट्रेच पड़ेगा और डेफिनेटली ये वीडियो आपकी हाइट की गारंटी लेता है। आज की वीडियो में जितने भी हम आसन करेंगे वो गत्यात्मक अभ्यास होंगे। स्पीडली एक आसन के साथ में दूसरे आसन को कंबाइन करके हम प्रैक्टिस करेंगे। तो इन आसनों के दौरान हम श्वास की स्थिति का भी ध्यान रखेंगे और एक-एक आसन की कम से कम 10-10 आवृत्ति आपको करनी है। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज के वीडियो को और समझते हैं किस प्रकार से इन अभ्यासों को करना है। और वीडियो के लास्ट में 4 प्राणायाम मैं आपको बताने वाला हूं जो स्पेशली हाइट ग्रोथ के लिए हैं, वो भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, उसको भी जरूर से समझेंगे। तो सबसे पहले आसनों के पैकेज को हम समझते हैं। दोस्तों हमारी पहली एक्सरसाइज है ताड़ासन वॉक। अब ताड़ासन वॉक कैसे करनी है, आप अपनी मैट के सिरे पे इस प्रकार से खड़े हो जाएं, दोनों हाथों को ऊपर लेके आएंगे, इंटरलॉक कर लें फिंगर्स को। इंटरलॉक करने के बाद बॉडी को ऊपर की तरफ स्ट्रेच कर देंगे। अब स्ट्रेच करने के बाद में आप महसूस करना है आपको कि आपके पैर के पंजे से लेके ऊपर तक पूरी बॉडी पहले तो स्ट्रेच होनी बहुत ज़रूरी है। इन अभ्यासों को पहली बात तो आप ठीक से समझें, तभी आप ठीक से परफॉर्म कर पाएंगे। अदरवाइज अगर अलाइनमेंट बिगड़ गया या गलत तरीके से करेंगे तो बॉडी को नुकसान भी हो सकता है और हाइट भी नहीं बढ़ेगी। तो ठीक से समझना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले तो आपने बॉडी को ऊपर की तरफ स्ट्रेच कर लेना है, इस प्रकार से स्ट्रेच किया। अब आगे की तरफ वॉक करते हुए जाना है आराम से, हल्के हल्के कदमों के साथ में 20 कदम कम से कम चल के आगे की तरफ जाएं, उसके बाद रिटर्न हो, उसी प्रकार से वॉक करते हुए वापस आएं। ये अभ्यास आपको बहुत इफेक्टिव अभ्यास लगेगा। इसमें जब आप वॉक करेंगे तो डेफिनेटली एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि आपके पैरों में और पूरी बॉडी में, अपर बॉडी को इंगेज करके रखें, पूरी बॉडी में खिंचाव परमानेंटली बना रहे। तो ये होगी हमारी पहली एक्सरसाइज। तो 20-20 स्टेप्स लेते हुए आपको 3 राउंड्स कंप्लीट करने हैं। अब चलते हैं दूसरे अभ्यास की तरफ, जो है तिर्यक ताड़ासन का गत्यात्मक अभ्यास। इसमें क्या करना है कि पैरों के मध्य 1 से 1.5 फीट का अंतराल आप रख लेंगे इस प्रकार से, दोनों हाथ उसी प्रकार से ऊपर लेके गए, इंटरलॉक करके उंगलियों को ऊपर की तरफ कर दें, हथेलियों का रुख पूरा आसमान की तरफ। अब साइड बेंड करेंगे, श्वास को बाहर निकालते हुए 1 2 3 फोर, फाइव, साइड में झुकेंगे, श्वास बाहर छोड़ेंगे, सेंटर में आएंगे, श्वास अंदर भरेंगे, फिर साइड में गए, श्वास को बाहर छोड़ना है। अभी इस आसन में क्या है कि जब आप ऊपर हाथों को रखोगे तो ऐसे हाथ लूज नहीं होने चाहिए। ये ये इस प्रकार से अक्सर लोगों को देखा होगा आपने करते हुए, इफेक्ट नहीं पड़ेगा बॉडी के ऊपर। आपको हाथों को बिल्कुल खींच के रखना है, कोहनियाँ बिल्कुल स्ट्रेट होनी चाहिए और यहाँ पूरा इस साइड बॉडी के ऊपर खिंचाव परमानेंटली बना रहे अभ्यास करने के दौरान। तो दोनों साइड से इस अभ्यास को आप 15-15 बार तक रिपीट कर लेंगे। इससे हाइट भी ग्रो होगी और जो छोटे बच्चों को जिनको बहुत अधिक वेट बढ़ जाता है, साइड में टायर्स निकल आते हैं, उनके लिए भी एक बेस्ट प्रैक्टिस है ये। अब चलते हैं थर्ड एक्सरसाइज की तरफ, जो दो आसनों का सम्मिलित अभ्यास है। कैसे करना है, पहले तो आप पैरों के मध्य थोड़ा अंतराल करके खड़े हो जाएंगे, जितना हिप के विड्थ की चौड़ाई है, ठीक है। श्वास भरते हुए दोनों भुजाएं ऊपर लें और पहले एक बार बॉडी को ऊपर की तरफ इस प्रकार से खींच लें। पूरी बॉडी को ऊपर की तरफ खींचने के बाद में हल्का स्लाइटली पीछे बेंड करें और श्वास को छोड़ते हुए सामने की तरफ, श्वास भरते हुए ऊपर गए, पीछे की तरफ बेंड किया, श्वास छोड़ते हुए सामने की तरफ आए। अब इस व्यू को साइड व्यू से भी देख लें। श्वास भरते हुए दोनों भुजाओं को ऊपर लेके गए और हल्का स्लाइटली पीछे बेंड किया। जब आप पीछे बेंड करोगे तो सामने से आपकी पूरी बॉडी स्ट्रेच होगी और जैसे ही आप श्वास को बाहर छोड़ते हुए सामने की तरफ झुकोगे, इसमें आपकी पूरी पीछे से पूरी बॉडी स्ट्रेच होगी और लोअर बैक के ऊपर भी खिंचाव पड़ेगा। अब सामने की तरफ आप झुकेंगे तो इसमें ध्यान क्या रखना है कि जितना हो सकता है कमर को खींच के रखें आगे की तरफ। अब इसमें इसको गलत करने का तरीका क्या है, सिंपल इस प्रकार से झुकना सामने की तरफ, ये गलत हो गया, ऐसे नहीं करना आपको, बिल्कुल स्ट्रेट रखना है बॉडी को, जितना हो सकता है ऊपर खींच के रखें और आगे की तरफ लेके जाएं बॉडी को, जितना हो सकता है आगे की तरफ फैलाव करें ताकि आपकी कमर भी खींचे और यहाँ आपकी काफ मसल्स, हैमस्ट्रिंग और ग्लूट्स में भी खिंचाव पड़े। कमर की जैसे ही लेंथ इंक्रीज होगी डेफिनेटली आपकी हाइट ग्रो करेगी। तो इस अभ्यास को भी आप 10 बार से 15 बार तक रिपीट कर लेंगे। शुरू में 10 बार करें क्योंकि ज़्यादा बार रिपीटेशन करने से थोड़ा बैक में स्टार्टिंग में पेन होने लगता है, तो स्टार्टिंग 10 से कर लेंगे, धीरे धीरे इसकी 15 से 20 आवृत्तियों तक आप करेंगे इसको। दोस्तों अब चलते हैं हमारी चौथी एक्सरसाइज की तरफ। उसको करने के लिए आप अपने पैरों के मध्य इस प्रकार से अंतराल को बढ़ा लें, ढाई से तीन फीट के इतना अपने पैरों के मध्य इस प्रकार से अंतराल कर लेंगे। अब पैरों का अलाइनमेंट पहले तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें पैर इस प्रकार से साइड में खोल के ना रखेंगे आप, पैर सीधा होना चाहिए, पैर का अलाइनमेंट बिल्कुल स्ट्रेट सामने की तरफ, ठीक है। उसके बाद अपने दोनों हाथों को पीछे लेके जाएं और इंटरलॉक करके सर के पीछे रख लें इस प्रकार से, और पहले पूरा कमर को सीधा करें, कोहनियों को पीछे लेके जाएं इस प्रकार से, आगे ना रखें, पूरा पीछे। अब श्वास को बाहर निकालते हुए अपर बॉडी के वेट को लूज रखें और सामने की तरफ इस प्रकार से आएंगे। श्वास भरते ऊपर आए, श्वास छोड़ते हुए पूरा नीचे।
बहुत पावरफुल प्रैक्टिस है। इस अभ्यास को भी आपको 10 बार से 12 बार तक रिपीट करना है। अब इस अभ्यास को जब आप करोगे तो सामने की तरफ जैसे आपकी बॉडी जाएगी, स्पाइन के ऊपर एक स्ट्रेच मिलेगा, साथ ही आपकी लेग्स की मसल्स के ऊपर भी एक स्ट्रेच मिलेगा। तो ये अभ्यास एक प्रकार से आपकी ऑल ओवर बॉडी को एंगेज करता है। इस अभ्यास की भी आपको 10 से 12 आवृत्तियां करनी है। इसी क्रम में पांचवी हमारी एक्सरसाइज होगी, जिसमें हम क्या करेंगे, दोनों भुजाओं को इस प्रकार से ऊपर लेके जाएंगे। पैरों की स्थिति पहले जिस प्रकार से थी उसी प्रकार से रहेगी। अब इसमें क्या करना है, पहले तो आप अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ पूरा स्ट्रेच करें, जितना हो सकता है ऊपर खींचें, पूरा इंगेज कर लें। अब ऊपर खींचने का मेरा तात्पर्य ये है कि आपको अपने के पेट के आगे के हिस्से के ऊपर भी खिंचाव महसूस होना चाहिए और कमर के पीछे के हिस्से के ऊपर। जैसे आप हाथों को ऊपर खींचोगे, दोनों जगह एक प्रॉपर स्ट्रेच आपको फील होगा। ऊपर पूरा खींच ले। अब इसमें क्या करना है, साइड में इस प्रकार से बेंड करें, श्वास को बाहर निकालते हुए सामने की तरफ झुके और इस प्रकार से आगे गए। उसी प्रकार से हाथों को जितना हो सकता है आगे की तरफ खींच के रखें ताकि कमर खींची भी रहे। उसके बाद धीरे धीरे से दूसरे पैर की तरफ आए, श्वास भरते हुए ऊपर गए और स्लाइटली पीछे बेंड कर दिया। उसके बाद उसी प्रकार से श्वास को बाहर निकालते हुए आगे की तरफ आए, पूरा सर्कल सामने की तरफ से इस प्रकार से क्रॉस किया और फिर धीरे धीरे से अपने हाथों को ऊपर लेके गए और स्लाइटली पीछे बेंड कर दिया। फिर पुनः इसी अभ्यास को धीरे धीरे से पैर की तरफ लेके गए, श्वास छोड़ते हुए पूरा हाफ सर्कल सामने से क्रॉस किया, धीरे धीरे से हाथों को ऊपर लेके गए, स्लाइटली पीछे बेंड किया और धीरे धीरे से वापस से पैर की तरफ आए। इसी प्रकार से इस अभ्यास को दोनों साइड से आप करोगे, फाइव राउंड क्लॉकवाइज और फाइव राउंड एंटी क्लॉकवाइज। पाँच राउंड आपको घड़ी की दिशा में करने हैं, पाँच राउंड घड़ी से उल्टी दिशा में। ये भी एक स्पेसिफिक अभ्यास होगा क्योंकि इसमें आपकी पूरी ऑल ओवर बॉडी इंगेज होती है और ये गत्यात्मक अभ्यास होने की वजह से स्पेसिफिक अभ्यास बन जाता है आपके लिए। दोस्तों इसी सीक्वेंस के साथ में अगली हमारी दो एक्सरसाइजेज हैं जो त्रिकोणासन और कोणासन का क्रमिक गत्यात्मक अभ्यास होगा। तो पहले त्रिकोणासन को करते हैं। इसको करने के लिए एक हाथ इस प्रकार से थाई के साथ रख लें, दूसरा हाथ सीधा आसमान की तरफ ऊपर की तरफ लेके जाएंगे और हाथ आपका इस प्रकार से सर के साथ कान के साथ लगा रहेगा। अब इसमें क्या करना है कि श्वास को बाहर छोड़ते हुए धीरे धीरे से साइड बेंड करना है इस प्रकार से। और जैसे ही आप साइड बेंड करेंगे, ये हाथ जो है पैर के साथ जो आपने लिया था वो धीरे धीरे नीचे जाएगा स्लाइड करते हुए। और इसी प्रकार से दूसरी साइड से मध्य में आए, श्वास भर लिया और जैसे ही साइड में बेंड किया श्वास को बाहर छोड़ते रहे। साइड में पूरा बेंड करें, जितना अधिकतम आप नीचे जा सकते हैं नीचे जाएं। इस अभ्यास को दोनों साइड से हम रिपीट करेंगे। One two थ्री फोर। इस अभ्यास को आप दोनों साइड से पंद्रह पंद्रह बार तक रिपीट कर लेंगे। ये एक स्पेशल प्रैक्टिस होगी आपके लिए। अब इसी क्रम में कोण आसन का गत्यात्मक अभ्यास होगा। उसमें क्या करना है, दोनों भुजाओं को इस प्रकार से साइड में खोल लिया। सबसे पहले नीचे की तरफ झुक गए, कमर को सीधा रखते हुए। अब अल्टरनेटली पैरों को टच करना है। दाहिने हाथ से बाएं पैर को टच किया और ऊपर जो आपकी हथेली है उसकी तरफ देखा, और जैसे ही बॉडी ट्विस्ट होगी इस प्रकार से श्वास को बाहर छोड़ेंगे। मध्य में आएंगे, श्वास भर लेंगे और साइड में जैसे ही ट्विस्ट करेंगे श्वास को बाहर छोड़ देंगे। इसको गति के साथ में करना है आपको। One two three four five six. इस अभ्यास को भी आप दोनों साइड से पंद्रह पंद्रह बार से रिपीट कर लेंगे या बीस बीस बार तक कर लेंगे। ये अभ्यास भी आपके लिए एक स्पेशल प्रैक्टिस है जो आपकी पूरी बॉडी को एंगेज करने के साथ साथ आपके कमर के ऊपर और स्पाइन के ऊपर विशेष प्रभाव डालती है। तो चलिए इन अभ्यासों के बाद अब कुछ अभ्यास होंगे जो हमें बैठ के प्रैक्टिस करने हैं। अब इसी सीक्वेंस में नेक्स्ट प्रैक्टिस करने के लिए आप सबसे पहले अपने पैरों को इस प्रकार से सामने खोल के दंडासन की स्थिति में आ जाएंगे, जिसमें आप पैर बिल्कुल सीधे रखें और पैरों को अंदर की तरफ खींच के रखेंगे। अब इसमें हम दो आसनों का क्रमिक अभ्यास करेंगे, हलासन और पश्चिमोत्तानासन। दोनों आसनों को गति के साथ में करेंगे और अंत में फिर एक एक मिनट दोनों आसनों में होल्ड करेंगे। पहले 15 राउंड गति के साथ में करेंगे। सबसे पहले गति के साथ में उस आसन को समझ लें और उसके बाद में दोनों आसनों की होल्डिंग करनी है हमें। तो पहले गति के साथ में कैसे करना है, किस प्रकार से, तो देखिए इसमें क्या करना है, पैरों को इस प्रकार से लिफ्ट करते हुए आप लेट जाएंगे और पैरों को पीछे लेके गए, हलासन में गए और इसी प्रकार से होल्ड नहीं करना है आपको, पहले सीधा आ जाएं और उसके बाद पश्चिमोत्तानासन, हलासन, पश्चिमोत्तानासन, हलासन, उसी प्रकार से पश्चिमोत्तानासन। तो इसी प्रकार से सीक्वेंस के साथ में हलासन पश्चिमोत्तानासन के सीक्वेंस के साथ आप इसको पंद्रह बार तक रिपीट कर लेंगे। उसके बाद फिर हलासन और पश्चिमोत्तानासन दोनों आसनों में आपको कम से कम थर्टी सेकेंड, ये कम से कम बता रहा हूं मैं, और उसके बाद समय सीमा को बढ़ाते हुए आप एक मिनट तक आराम से होल्ड कर लेंगे, क्योंकि आपका बॉडी इन आसनों को करने के बाद अच्छे से वार्म अप हो जाएगा। तो पहले हम हलासन करेंगे। इस प्रकार से पैर लेके गए, घुटने बिल्कुल सीधे रखें, दोनों हाथ जमीन के ऊपर और पैरों को जितना हो सकता है खींच के रखें। और इस स्थिति में आपको कम से कम थर्टी सेकेंड और अगर आप एक मिनट तक होल्ड कर सकते हैं तो एक मिनट तक इस आसन की स्थिति में होल्ड करें। उसके बाद पश्चिमोत्तानासन, घुटने बिल्कुल सीधे। अब हमारी नेक्स्ट प्रैक्टिस भी इसी आसन की स्थिति में ही होगी। इसमें आप पैरों को इसी प्रकार से ही होल्ड करके रखें, श्वास भरते हुए दोनों भुजाओं को ऊपर लेके जाएं, पूरा ऊपर की तरफ खींचे। पहले अगर आप हाथों को इंटरलॉक करना चाहें तो इंटरलॉक कर सकते हैं और पूरा पहले बॉडी को जितना हो सकता है अधिक से अधिक ऊपर की तरफ खींचे। अब इसमें क्या करना है कि जैसे आप हाथों को ऊपर खींचोगे, आपको अपने लोअर बैक के ऊपर यहाँ पे और यहाँ सामने की तरफ पूरा खिंचाव महसूस होना चाहिए। ऐसा लगना चाहिए कि आपकी अपर बॉडी ऊपर की तरफ खींच रही हो। ऊपर की तरफ पूरा जितना हो सकता है अधिक से अधिक खींच दिया। अब श्वास छोड़ते हुए सामने की तरफ, यह भी एक गत्यात्मक अभ्यास है। श्वास छोड़ते हुए सामने की तरफ जाएं, श्वास भरते ऊपर, श्वास छोड़ते हुए सामने।
श्वास भरते हुए ऊपर, श्वास छोड़ते हुए सामने। ऊपर आएंगे तो पुनः अपनी बॉडी को ऊपर की तरफ खींचें और सामने की तरफ गए तो पूरा बैक को स्ट्रेच करते हुए, खींच के रखते हुए सामने की तरफ जाएं। कमर ऐसे मुड़नी नहीं चाहिए आपकी, कमर सीधी रहे, बिल्कुल जितना हो सकता है सीधी रखने की कोशिश करें और पूरा सामने की तरफ जाते हुए इस प्रकार से सामने की तरफ झुकें। जब आप सामने जाएंगे श्वास छोड़ देंगे, वापस आएंगे तो श्वास भर लेंगे। तो दोनों साइड से इस अभ्यास को भी आप 15 बार तक रिपीट कर रहेंगे। ये भी एक स्पेसिफिक प्रैक्टिस होगी जो कमर के को तो स्ट्रेच करेगी ही, स्पाइन को स्ट्रेच करेगी, साथ में आपकी लेग्स की मसल्स को भी ये इंगेज करती है। दोस्तों लास्ट में हमारी दो एक्सरसाइज बच जाती हैं, सर्वांगासन और चक्रासन। सर्वांगासन के लिए आप अपने पैरों को लिफ्ट करते हुए इस प्रकार से लेके जाएं ऊपर और पूरी बॉडी को ऊपर की तरफ उठा दें। जितना हो सकता है बॉडी को सीधा रखने की कोशिश कीजिएगा। पूरा ऊपर की तरफ उठा दें, जितना हो सकता है ऊपर की तरफ उठाएं। पूरा बॉडी का वेट आपके शोल्डर्स के ऊपर आना चाहिए और इसी आसन की स्थिति में आपको होल्ड करना है। ये गत्यात्मक अभ्यास नहीं होगा, ये होल्डिंग के साथ आपको इस अभ्यास को करना है। अब इस आसन की स्थिति में 30 सेकंड से लेके आप 1 मिनट तक आराम से होल्ड कर लेंगे। इसको लास्ट में ही करें, आप पहले नहीं करेंगे, सारे आसनों को क्रम के साथ ही करेंगे। जब आपकी बॉडी अच्छे से वार्म अप हो जाएगी तो इसको आप अच्छे से परफॉर्म कर पाएंगे। धीरे धीरे से वापस आएं। इसके बाद हमारा अगला अभ्यास होगा चक्रासन। चक्रासन करने के लिए पैरों के मध्य थोड़ा अंतराल रखते हुए इस प्रकार से रख लेंगे। दोनों हाथों को कंधों के ऊपर इस प्रकार से रखा, श्वास भरते हुए पूरी बॉडी को बीच से ऊपर उठा देंगे इस प्रकार से। कोहनियों को सीधा रखने की कोशिश करें। अब इसमें क्या करना है, बॉडी को आगे पीछे इस प्रकार से मूव करना है आपको। इससे क्या होगा, आपकी कमर के ऊपर स्ट्रेच मिलेगा, साथ ही साथ आपकी जो चेस्ट है वो पूरी स्ट्रेच होगी। तो इस आसन को भी आप ज़रूर से करेंगे, ये एक विशेष अभ्यास होगा। तो ये सर्वांगासन और चक्रासन, ये हमारी लास्ट प्रैक्टिस हुई। तो आसनों का अभ्यास हमारा कंप्लीट हुआ। इन आसनों का अभ्यास करने से स्पेसिफिकली आपकी पूरी बॉडी इंगेज हो जाती है, शरीर के हर हिस्से के ऊपर खिंचाव पड़ जाता है। अब चलते हैं हम प्राणायाम की प्रैक्टिस की तरफ। दोस्तों जितना इंपॉर्टेंट आसनों का अभ्यास है उतना ही इंपॉर्टेंट आपका प्राणायाम का अभ्यास है। अधिकतर मैंने देखा है कि लोग आसनों का अभ्यास तो कर लेते हैं लेकिन प्राणायाम नहीं करते। अब जिनकी बॉडी में हार्मोनल इम्बैलेंस होगा, हार्मोन ठीक से सिक्रेट नहीं हो रहे होंगे, ग्रोथ हार्मोन नहीं सिक्रेट हो रहा होगा, तो आसन आप कितने ही कर लेना आपको बेनिफिट नहीं मिलेगा। आपको प्राणायाम करना ही पड़ेगा स्ट्रेस को मैनेज करने के लिए, बॉडी के अंदर ग्रोथ हार्मोन को स्टिमुलेट करने के लिए, पिट्यूटरी ग्लैंड को स्टिमुलेट करने के लिए। तो मैं चार प्राणायाम आपको बता रहा हूँ जो स्पेसिफिकली आपकी बॉडी के लिए, आपके ग्रोथ हार्मोन को सिक्रेट करवाने के लिए बेस्ट हैं। तो प्राणायाम में हमारा पहला अभ्यास होगा कपालभाति प्राणायाम। कपालभाति करने के लिए आप एक बार इस अभ्यास को ना समझना बहुत ज़रूरी है, ज़्यादातर लोग गलत तरीके से करते हैं। तो इस अभ्यास में क्या करना है कि मैं हाथ रख के अपना बता रहा हूँ, पेट अंदर जाएगा, श्वास बाहर निकलेगा। श्वास लेने की प्रक्रिया ऑटोमेटिकली होगी, आपको सिर्फ श्वास छोड़ने के ऊपर ध्यान देना है। कैसे करना है, पेट अंदर गया, श्वास बाहर। इस प्रकार से इस अभ्यास को रिपीट करना है। एक सेकंड में एक बार इस अभ्यास को करेंगे आप, एक सेकंड में सिर्फ एक स्ट्रोक। इस अभ्यास को अगर आप स्पेशली आप समझना चाहते हैं कि किस प्रकार से किया जाता है तो उसके लिए एक स्पेसिफिक वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक मैं नीचे डाल दूंगा, कपालभाति प्राणायाम का, उसको देख के आप सीख सकते हैं। इस अभ्यास को आप प्रतिदिन पाँच मिनट ज़रूर से अभ्यास करें, ये एक स्पेशल अभ्यास होगा। अब चलते हैं हमारे दूसरे अभ्यास की तरफ, जिसका नाम है अनुलोम विलोम प्राणायाम या अल्टरनेट नोस्ट्रल ब्रीदिंग। कैसे करना है, अपने राइट हैंड को उठाएं, राइट नोस्ट्रिल को बंद करें, लेफ्ट से श्वास अंदर भरेंगे। पूरा श्वास अंदर भरने के बाद लेफ्ट नोस्ट्रिल को बंद कर लें, राइट से श्वास को बाहर छोड़ दें। अब राइट से श्वास अंदर, लेफ्ट से श्वास को बाहर, फिर लेफ्ट से श्वास अंदर, राइट से श्वास को बाहर छोड़ दें। इसी वर्तुल के साथ, इसी क्रम के साथ श्वास चलती रहेगी। जिस साइड से आप श्वास छोड़ रहे हैं उसी साइड से श्वास भरेंगे, उससे विपरीत श्वास छोड़ेंगे, फिर जिससे श्वास छोड़ा उससे श्वास भर लेंगे। तो ये अनुलोम विलोम प्राणायाम भी स्पेशली हाइट ग्रोथ के लिए एक बेहतरीन प्राणायाम है। ये आपके स्ट्रेस लेवल को कम करेगा, साथ ही साथ हार्मोनल इम्बैलेंस जो बॉडी के अंदर हुआ है उसको बैलेंस करने का काम करता है। इस अभ्यास को आप प्रतिदिन पाँच मिनट तक अभ्यास करेंगे। अगर आपके पास अतिरिक्त समय है तो दस मिनट तक इसकी टाइमिंग को आप लेके जाएं। अब लास्ट में बच गए हमारे दो अभ्यास जो स्पेशल हैं, इन अभ्यासों को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। जो भ्रामरी और उद्गीत प्राणायाम है, जो क्या करते हैं कि एक ब्रेन के अंदर एक पिट्यूटरी ग्लैंड होती है जो ग्रोथ हार्मोन को सीक्रेट करती है। अब वो हार्मोन जब सीक्रेट होगा तभी आपकी हाइट ग्रोथ होगी, शरीर की मसल्स ग्रो होंगे, शरीर की जो बोन्स होती हैं वो ग्रो होंगी। तो उन अभ्यासों को जरूर से करें। तो पहला है भ्रामरी। भ्रामरी करने के लिए अपने फर्स्ट फिंगर को इस प्रकार से फोरहेड के ऊपर रख लें, बची हुई तीन उंगलियां आंखों के ऊपर, और कानों को बंद कर लेंगे अंगूठे के माध्यम से। कान के बाहर जो एक कार्टिलेज होता है छोटा सा, इसको अंगूठे से अंदर की तरफ दबा देंगे तो कान बंद हो जाएंगे। और इस प्रकार से बंद करने के बाद अंतर्मन से ओम का उच्चारण करना है। भ्रमर जैसी प्रतिध्वनि हमें पैदा करनी है। इस प्रकार से रखा, आंखों को बंद किया, कानों को बंद किया, लंबा गहरा श्वास लेते हुए इस अभ्यास को जब आप करोगे तो आपको अपने मस्तिष्क के अंदर वाइब्रेशन फील होगा। तो ये एक स्पेशल अभ्यास होगा क्योंकि वाइब्रेशन से आपका पिट्यूटरी ग्लैंड स्टिमुलेट होगा और वहाँ से जो हार्मोन सीक्रेट होना चाहिए वो सीक्रेट होने लगेगा। इसी क्रम में हमारा जो दूसरा प्राणायाम है वो है उद्गीत। उद्गीत प्राणायाम भी इसी प्रकार से दोनों हाथों को ज्ञान मुद्रा में इस प्रकार से रख लें, लंबा गहरा श्वास लेते हुए ओम का उच्चारण करना है।
तो ये लास्ट में मैंने जो दो प्राणायाम बताए, भ्रामरी और उद्गीत प्राणायाम, दोनों को आप कम से कम सात बार और अगर आपके पास समय है तो 11-11 बार तक दोनों को रिपीट करना बहुत ज़रूरी है। तो ये चार प्राणायाम और ये एक्सरसाइजेज की प्रैक्टिस एक कंप्लीट पैकेज बनता है, इंटेंस कंप्लीट पैकेज बनता है, जो आपकी हाइट को डेफिनेटली ग्रो करने में आपको हेल्प करेगा। इन अभ्यासों को करने के बाद में जैसे ही आपकी हाइट ग्रो होने लगेगी, मेरे साथ रिव्यू ज़रूर से शेयर करना है और साथ ही साथ इस वीडियो को उन सभी दोस्तों के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ, अगर आप पेरेंट्स हैं तो अपने बच्चों को प्रैक्टिस करवाना शुरू कीजिए और उन सभी के साथ में शेयर करें जिसको भी इस इन इस वीडियो की स्पेसिफिक ज़रूरत है। दोस्तों, योग अकेला ऐसा माध्यम है जिससे आप अपनी नेचुरली हाइट को ग्रो कर सकते हैं, बिना कोई दवाई खाए, बिना एक्सटर्नली किसी चीज़ का इस्तेमाल किए। आजकल हाइट के नाम पे बहुत सारी मेडिसिन्स मार्केट में आपको मिल जाएंगी, लेकिन वो बॉडी के ऊपर हार्मफुल जो इफेक्ट्स डालती हैं वो आपकी बॉडी के अंदर बहुत सारा नुकसान पहुंचा रही हैं आपको। तो इसलिए योग को ही अपनाएं। और योग अगर आप सीखना चाहते हो, अपनी जीवन शैली में डालना चाहते हो, तो हमारे साथ जुड़ के भी आप योगाभ्यासों को सीख सकते हैं। एक तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ अगर आप पेड क्लासेस लेना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर व्हाट्सअप नंबर दिए हुए हैं, उनके ऊपर मैसेज करके भी आप हमारे साथ में क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ हमें Instagram और फेसबुक के ऊपर फॉलो करना ना भूलें। Always stay healthy, be happy. जय हिंद।